Hello friends, welcome to my channel food and life में आपका फिर से स्वागत है और इस बार मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन की चाट। तो आई होप कि आपको पसंद आएगी, इसलिए मेरे साथ जुड़े रहिए और प्लीज़ प्लीज़ मेरी पूरी वीडियो देखिए। मैंने सोयाबीन की चाट बनाने के लिए पूरी तैयारी कर ली है। मैंने एक कटोरा सोयाबीन भिगा के पहले से रखा हुआ है और थोड़ी सी ये मटर है, दो प्याज, दो टमाटर और ये चार लहसुन की कली है और तीन से चार मैंने हरी मिर्च ली। फ्रेंड्स, मैंने ये सब काट लिए हैं, इन्हें मैंने बारीक बारीक चॉप कर दिया है और मैंने मिर्ची यहाँ थोड़ी मोटी रखी है क्योंकि मेरी बेटी को चाट बहुत पसंद है। जब मैं उसे दूँ तो उसमें से मिर्ची छांट कर दे सकती। मैंने कढ़ाई गैस पे रख दी है। अब हम अपने चाट की पूरी तैयारी करेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैंने रिफाइंड का इस्तेमाल किया है। आप इसमें तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक हमारा तेल गर्म होता है तब तक हम इसमें डालने के लिए जीरा और हींग ले लेते हैं। मैंने एक चौथाई चम्मच जीरा इस्तेमाल किया है। जब तक जीरा हमारा ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें इसको ऐसे ही जले रहने देना है। हम अपनी गैस की आंच को मीडियम साइज़ पे ही रखेंगे। जीरा काफ़ी अच्छे सुनहरे रंग में हो चुका है। अब हम इसमें लहसुन डालेंगे। और जो हमने प्याज काटा था हम वो डालेंगे। याद रखिए, लहसुन को हमें जलाना नहीं है, सिर्फ़ इसको हल्का ब्राउन कलर देना है। हमने यहाँ पे अपने काटे हुए दोनों प्याज इस्तेमाल कर लिया है। हमने इसमें हींग पहले नहीं डाला था क्योंकि अगर हम इसमें हींग पहले डालते तो वो वो जल जाता है। इस वजह से हम इसमें अब हींग डालेंगे। हमें हींग भी सिर्फ़ दो चुटकी ही इस्तेमाल करना है। हींग से खुशबू अच्छी आती है और इससे डाइजेशन भी अच्छा रहता है, इसलिए हमने हींग का इस्तेमाल किया है। हमारे प्याज भी लगभग काफ़ी भी सुनहरे रंग तक हो चुके हैं। हम इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे।
अब हमें इसे अच्छे से पकाना है और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी, नमक, मिर्च और हल्का गरम मसाला। आधा चम्मच हल्दी डाला है। मैंने आधा चम्मच हल्दी डाला है और एक चम्मच जितना नमक डाला है। हमें भर के नहीं डालना है, वरना नमक तेज हो सकता है। अपने स्वाद अनुसार ही हम नमक डालेंगे। मिर्च का हम इस्तेमाल बहुत ही कम करेंगे। और आधा चम्मच हमने डाला है इसमें गरम मसाला। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गाइस, हमें टमाटर को ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि अगर हमने ज़्यादा टमाटर पकाया तो फिर हमारे चाट का मसाला नहीं मिलेगा, क्योंकि चाट के मसाले में प्याज टमाटर ज़्यादा पके हुए नहीं होने चाहिए। हाँ, अब हम इसमें पहले डालेंगे मटर और इसको अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, कलर चेंज होता जा रहा है। थोड़ी सी देर रुक करके हमें इसमें अपनी सोयाबीन भी डालनी है। याद रखिए, सोयाबीन को हमें भिगा करके ही बनाना है, क्योंकि भीगे हुए सोयाबीन की चाट बहुत टेस्टी होती है। बॉईल नहीं करना है, बॉईल करके सोयाबीन घुल जाती है, ज़्यादा टेस्टी नहीं रहती है। हमें उसे भीगे हुए नहीं पकाना पड़ता है। ये देखिए, हमने इसमें डाल दिया, हमने सब चीज़ें लगभग डाल दी है। हमें इसे अच्छे से चलाने के बाद इसको तकरीबन पाँच मिनट के लिए हल्की आंच में ढक देना है। हमने इसे अच्छे से ढक दिया है। अब हम इसे तक कम से कम पाँच मिनट तक ऐसे ही ढके रहने। हमने इसे पाँच मिनट तक पकने दिया है। अब हम इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा लगभग तैयार हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा विनेगर का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो इसमें नींबू या अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। और मैं इसमें विनेगर डाल रही हूँ। अब हमारा ये चाट तैयार हो चुका है। अब हम इसमें प्याज भी चॉप करके डाल सकते हैं और इसमें प्याज, टमाटर, हरी मिर्च अगर हम ऊपर से डालना चाहें तो हम वो भी डाल सकते हैं, क्योंकि चाट में जब तक कच्चा प्याज ना आए मुँह में तो स्वाद आता ही नहीं। और अब आप ध्यान से देख सकते हैं कितने अच्छे से ये पक चुका है। हमने इसे ज़्यादा नहीं पकाया, क्योंकि अगर ये ज़्यादा पक जाए तो ये सब्जी बन जाएगी, तो इसलिए हमने इसे केवल हाफ फ्राई ही रखा है। तैयार है हमारी सोयाबीन की चटपटी चाट। I hope friends कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, और कमेंट्स करना ना भूलिए। कमेंट्स में हमें बताइए कि हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी।